फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक कलर का ये बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेकर के आई हूँ। इस पैटर्न को आप किसी प्रोजेक्ट में बना सकती हैं। लेडीज़ के sweater, कोटी, कार्डियन, जैकेट, बच्चों के sweater और gents sweater में भी इसको बना सकती है। gents sweater के लिए बहुत ही प्यारा सा design है और हमारा जो design है टोटल आठ सिलाई में ही बनकर के कंप्लीट हो जाता है। एट रो रिपीट पैटर्न है ये। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें चाहिए टेन के मल्टीपल प्लस सेवन, दस के गुणे दस फंदे लेने होंगे और उसमें हम सात फंदे और जोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बनाना हम शुरू करते हैं। वीडियो के एंड तक आप हमारे साथ रहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने यहाँ पर सत्रह फंदे सेवनटीन स्टिचेस कॉस्टन किए हैं। दस के गुणे के हिसाब से दस फंदे और सात फंदे उसमें और जोड़ दिए हैं। और देखिए, बॉर्डर बनाने के बाद में आपको दो सिलाई फाउंडेशन सिलाई बनानी होगी, उसके बाद में हमारा design शुरू हो जाएगा। तो देखिए, हमारे पैटर्न की जो फर्स्ट रो होगी, राइट साइड से पहली सिलाई सीधी तरफ से साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। इसके बाद एक फंदे को सीधा बुनेंगे, एक फंदा छोड़ करके जो दूसरा वाला फंदा है इस पर देखिए एक, ये पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरे वाले फंदे पर यहाँ पर इस तरह से सिलाई को डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, धागे को आगे लेकर के आएंगे, फिर से उसी जगह से हम एक और बनाएंगे। उसके बाद में चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बुनने के बाद में फिर से वापस उसी जगह पर सिलाई को डालेंगे और यहाँ से एक फंदा बनाएंगे, धागे को आगे लेकर के आएंगे और फिर से उसी जगह से हम एक और फंदा बनाएंगे। इस तरह से। इसके बाद में पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए पांच फंदे जो बीच के हैं वो हमने बना लिए हैं। उसके बाद में एक और फंदा बनाएंगे, यानी कि यहाँ पर बनाने के बाद में हमें छः फंदे बुनने हैं सीधे। फिर इसके बाद में एक फंदा इसको छोड़ करके दूसरे वाले पर, देखिए तीसरे वाले फंदे पर यहाँ पर सिलाई को डालेंगे और यहाँ से एक फंदा बनाएंगे, धागे को आगे लेकर के आएंगे, फिर से वापस उसी जगह से हम एक फंदा और बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर ये तीन फंदे हो गए हैं। चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बुनने के बाद में फिर से देखिए वापस इसी जगह पर सिलाई को डालेंगे इस तरह से और यहाँ से एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे लेकर के आएँगे और फिर से वापस हम इसी जगह से एक और फंदा बनाएँगे। देखिए इस तरह से साइड वाला जो फंदा है इसको हम सीधा बुनेंगे। फर्स्ट रो राइट साइड से हमारी कंप्लीट हो गई है। सेकेंड रो पर आते हैं बैक साइड से, दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए जो तीन फंदे हमने सीधी तरफ से बढ़ाए हुए हैं इनको देखिए हम इस तरह से निकाल करके ठीक कर लेते हैं। देखिए ये तीन फंदे हमारे हो गए और ये वाला जो देखिए ये चौथा फंदा है। तो इन तीनों फंदों को वापस इस सिलाई पर लेकर के आएंगे और ये चौथा वाला फंदा इसके साथ में चारों को हम एक कर देंगे। फिर तीन फंदे इस तरह से उल्टा बुनेंगे। अब ये देखिए तीन फंदे दिख रहे हैं और इसका जो साइड वाला फंदा है इन चारों फंदों को चार का हम एक करेंगे। पांच फंदे उल्टे बुन लेंगे। One two three four five, पांच फंदे हमने यहाँ पर ये उल्टे बुन लिए। अब देखिए फिर से इस जगह पर आते हैं। देखिए सीधी तरफ से इन तीनों फंदों को इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए, और ये वाला जो चौथा फंदा है ये और ये तीन फंदे, इन चारों फंदों को हम चार का एक कर लेंगे। तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये तीन फंदे दिख रहे हैं और ये वाला इस साइड वाला जो ये फंदा है चौथा फंदा, इन चारों का हम एक करेंगे। तो देखिए हमारी सेकंड रो है बैक साइड से, दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से कंप्लीट हो गई है। अब देखिए थर्ड रो पर आते हैं, तीसरी सिलाई सीधी तरफ से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए अब देखिए ये जो बीचों बीच वाला फंदा दिख रहा है यहाँ पर इस तरह से एक लूप बनाएंगे और दूसरे फंदे में डालेंगे, यहाँ से भी दूसरा लूप बनाएंगे, तीसरे में भी एक लूप बनाएंगे, चौथे में भी एक लूप बनाएंगे। पहले वाले फंदे को उतारेंगे और दूसरे वाले को भी उतार देंगे, तीसरे को भी, चौथे को भी। इस तरह से सारे फंदों को हम इसके ऊपर से उतार देंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ फंदे बीच में इनको बुनने के बाद में देखिए फिर से वापस उसी जगह पर आते हैं। तो देखिए जो बीचों बीच वाला फंदा है यहाँ से इस तरह से सिलाई को डालेंगे और एक लूप बनाएंगे, दूसरे में भी डालेंगे, दो, तीन, चार, पाँच। पहले वाले फंदे को इनके ऊपर से इस तरह से उतार देंगे, दूसरे वाले को भी उतार देंगे, तीसरे को भी उतार देंगे और चौथे फंदे को भी उतार देंगे। बाकी के जो फंदे हैं इनको हम सीधा बुन लेंगे। तीसरी सिलाई है सीधी तरफ से, थर्ड रो राइट साइड से कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो बैक साइड से सारे फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। पांचवी सिलाई सीधी तरफ से, फिफ्थ रो राइट साइड से। अब देखिए ये जो design बनाया था पांच फंदों पर, इन पांचों फंदों को हम सीधा बुनेंगे। देखिए इन पांचों फंदों को बुनने के बाद में ये जो पांच फंदे इन पर हमारा design बनेगा। तो पांच फंदे ये बुन लिए, उसके बाद में एक और फंदा बुनेंगे, छह फंदे हमारे पास हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए पांच फंदे ये और जो छठा फंदा होगा इन पांचों के एक होगा। एक फंदा बुनने के बाद में पहले फंदे को छोड़ करके ये देखिए दूसरा वाला जो फंदा होगा यहाँ पर एक दो एक दो, तीसरे वाले फंदे पर एक लूप बनाएंगे, धागा आगे लेकर के आएंगे, फिर से उसी जगह से हम एक और लूप बनाएंगे। चार फंदे सीधे बुनेंगे, वापस इसी जगह पर आते हैं, एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे लेकर के आएंगे और फिर से इसी जगह से हम एक और फंदा बनाएंगे। और ये साइड के फंदे हैं इनको हम पांचों फंदों को सीधा बुनेंगे और साइड वाला जो फंदा है इसको भी हम सीधा बुनेंगे। फिफ्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई है। सिक्स रो पर आते हैं बैक साइड से, छठी सिलाई उल्टी तरफ से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतार करके जो पांच फंदे हैं इनको हम उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो हमने तीन फंदे सीधी तरफ से उठाए थे इनको हम तीनों फंदों को इस तरह से निकाल लेंगे।
और ये चौथा वाला जो फंदा, इन तीनों को और ये चौथे वाले फंदे को एक साथ बुन करके चार का एक करेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। अब ये तीन फंदे और ये चौथा, इन चारों का हम एक करेंगे। ये जो पांच फंदे और साइड वाला फंदा, इन सभी को उल्टा बुन लेंगे। सिक्स रो हमारी कंप्लीट हो गई है। छठी सिलाई उल्टी तरफ से कंप्लीट हो गई है। सातवीं सिलाई पर आते हैं सीधी तरफ से। साइड वाला फंदा छोड़ करके पांचों फंदों को सीधा बुनेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये जो design हमने पांच फंदों पर बनाई है, ये पांच फंदे और देखिए इसके जो दो फंदे हैं इनको भी हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पर जो बीचों बीच वाला फंदा है यहाँ पर इस तरह से डालेंगे सिलाई को और यहाँ से एक लूप बनाएंगे, दूसरे फंदे में डालेंगे, दूसरा लूप बनाएंगे, तीसरे में डालेंगे, तीसरा बनाएंगे और चौथे में, और ये जो पांचवा फंदा है इसको भी बुन लेंगे। अब देखिए जो पहला वाला फंदा था इसको हम इन चारों के ऊपर से उतार देंगे, दूसरे वालों को इन तीनों के ऊपर से, तीसरे वाले को और देखिए चौथे वाले फंदे को भी इस तरह से उतार देंगे। हमारी जो पत्ती बीच में लीफ बन करके आ गई है और बाकी के फंदों को हम सभी को उल्ट सीधा बुनेंगे। सेवेंथ रो राइट साइड से हमारी सातवीं सिलाई सीधी तरफ से कंप्लीट हो गई है। आठवीं सिलाई पर आते हैं। बैक साइड से यहाँ पर सारे फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे पैटर्न की जो आठ सिलाइयाँ हैं वो मैंने आपको बना करके दिखा दी हैं। इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। आपका design ऐसा ही बनेगा जैसे मैंने आपको शुरुआत में ही दिखाया है। तो फ्रेंड्स देखिए जैसे जैसे आपका design बनता जाएगा उसी तरह से इस तरह से दिखता जाएगा। फ्रेंड्स मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मेरी जो भी नई आने वाली वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।